हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? मैं Dushyant Bhati O2ndigitaleducation में आपका स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। बेटा आज हम आपको एक नया टॉपिक Linear Inequality पढ़ाऊंगे। देखिए Linear Inequality में बेटा एक्सरसाइज 5.1 है एनसीईआरटी का। इससे पहले मैं आपको इसका बेसिक्स पढ़ा चुका हूं। देखिए देखिए क्वेश्चन है 24x less than 100 when x is a natural number. X is a natural number कैसे सॉल्व करेंगे इसके? देखिए 24x is less than 100, हम क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे इसमें, divide by divide by same positive number, same positive number. तो मैंने क्या करा इसमें बेटा, 24 से डिवाइड कर दिया। क्या मिलेगा मुझको, x is less than, x is less than 25 upon 6, x is less than 25 upon 6। अब देखिए वो आपसे क्या कह रहा है फर्स्ट पार्ट में, x is a natural number, यानी 25 अपॉन 6 में इसका डिवाइड करेंगे हम तो क्या आएगा, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फाइव, फोर पॉइंट वन, यानी 4.1 से छोटे नंबर, इसका मतलब क्या है, इससे लेस देन नंबर, वो भी क्या, नेचुरल नंबर। इसका हमें एक क्या बनाना है बेटा, सॉल्यूशन सेट बनाना है। तो सॉल्यूशन सेट क्या होगा, solution set is 1 2 3 4, यानी 4.1 से छोटे, वो भी क्या, नेचुरल नंबर। तो नेचुरल नंबर को क्या क्या होते हैं, 1 2 3 4 5। लेकिन बच्चे भैया जी हमको 4.1 से छोटा नेचुरल नंबर लेना है, तो 4.1 से छोटा नेचुरल नंबर क्या होगा, 4 होगा, 3 होगा, 2 होगा और 1 होगा। अब 1 से छोटा जब हम लिखेंगे तो 0 आएगा, 0 हमारा नेचुरल नंबर नहीं होता, इसलिए ये, ये आंसर है। अब आगे क्या कह रहा है, x is an integer. Second part में देखेंगे आप, x is an integer. तो देखिए सेकंड है x is an integer. अब बच्चे इंटीजर में क्या होगा, देखिए इंटीजर में हमारे पास सॉल्यूशन सेट चेंज हो जाएगा। क्या हो जाएगा देखिए 4.1 से छोटा 4 होगा, 3 होगा, 2 होगा, 1 होगा, बच्चे 0 हो जाएगा, माइनस वन हो जाएगा, माइनस टू हो जाएगा, डॉट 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 डॉट। इस तरह से हमारे पास में क्या आ जाएगा, x is integer. Four three two one zero minus one minus two minus three, कहाँ तक आ जाएगा बेटा, माइनस के इन्फिनिटी तक। यही हमारा इसका सॉल्यूशन सेट हो जाएगा सेकंड पार्ट का सॉल्यूशन सेट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे आप। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सॉल्व करेंगे। माइनस के ट्वेल्व एक्स, माइनस के twelve x greater than thirty when x is an natural number. देखिए माइनस के twelve x greater than thirty, बेटा डिवाइडिंग द सेम नंबर लिखेंगे इसमें, dividing, dividing both sides, both sides by same negative number, by same negative number. देखिए कैसे करेंगे आप, माइनस के ट्वेल्व एक्स माइनस के ट्वेल्व से डिवाइड कर दिया। अब मैंने उस दिन आपको समझाया था, देखिए नोट में मैंने इससे पहली वीडियो में आपको सेकंड पॉइंट में समझाया था कि जब हम माइनस से मल्टीप्लाई करते हैं तो इनइक्वलिटी के बेटा साइन चेंज हो जाता है। इनइक्वलिटी का क्या हो जाएगा, साइन बदल जाएगा, यानी जहाँ ग्रेटर देन होगा वहाँ लेस देन आ जाएगा और जहाँ लेस देन होगा वहाँ ग्रेटर देन हो जाएगा। तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारे पास में, माइनस फाइव अपॉन टू। अब माइनस फाइव अपॉन टू में कह रहा है x is a natural number, x is a natural number, तो क्या हो जाएगा, देखिए माइनस फाइव अपॉन टू से छोटा नेचुरल नंबर कौन सा होगा बेटा, नेचुरल नंबर वो होते हैं जो नंबर पॉजिटिव होते हैं, जैसे वन टू थ्री। लेकिन मेरे से किसमें क्वेश्चन में कह रहा है कि माइनस फाइव बाई टू से स्मॉलर, तो माइनस में कोई भी नेचुरल नंबर नहीं होता। तो आप लिख देंगे x is, फर्स्ट पार्ट में लिख देंगे x is a natural, x is a no natural number, x is a no natural number. बेटा इसमें कोई भी नेचुरल नंबर नहीं होगा। सेकंड में क्या करा है, x is an integer. Second part देखेंगे, देखो x is an integer, integer में क्या हो जाएगा, माइनस फाइव बाई टू से बड़ा इंटीजर क्या होगा, देखिए माइनस थ्री होगा बच्चे, माइनस फोर होगा, माइनस फाइव होगा, डॉट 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 डॉट, यही हमारा आंसर होगा। देखिए एक बार और दोबारा, सेकंड पॉइंट में कह रहा है x is an integer. देखिए x is an integer, तो x is an integer का मतलब है माइनस फाइव बाई टू से स्मॉलर, तो माइनस फाइव बाई टू से स्मॉलर कैसे होगा, देखो ये कोई नंबर लाइन होती है, देखिए बच्चे ये पॉजिटिव ये नेगेटिव। अब जब हम माइनस में चलते हैं, minus one, minus two, minus three, minus four, तो जब हम इधर चलेंगे माइनस ये बड़ा, उससे ये बड़ा, उससे ये बड़ा हो जाएगा, तो माइनस थ्री से छोटा क्या हो जाएगा, माइनस फोर, माइनस फाइव, वैसे ही इस तरह से चलेंगे इसमें, ठीक है, क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब बच्चे five x minus three less than seven, x is an integer, x is an integer solution. देखिए ये क्या है, एडिशन की कोई इनइक्वलिटी है मेरे पास में, किसकी है, एडिशन की। तो इसमें क्या करेंगे हम, देखिए क्वेश्चन है five x minus three less than seven है, तो बेटा थ्री ऐड कर रहे हैं both sides, three added both side. तो देखिए फाइव एक्स माइनस थ्री यानी फाइव एक्स लेस देन बच्चे टेन आ गया, five x less than ten, तो एक्स की वैल्यू क्या मिल जाएगी मुझे, लेस देन टू। एक्स की वैल्यू मिल गई टू से कम, दो से कम। अब दो से कम क्या है फर्स्ट पॉइंट में, क्या कह रहा है फर्स्ट पॉइंट में, एक्स इज एन इंटीजर, तो सॉल्यूशन सेट बन जाएगा मेरे पास में, तो सॉल्यूशन, सॉल्यूशन सेट हो जाएगा, सॉल्यूशन सेट देखिए सॉल्यूशन सेट क्या हो जाएगा? Two one minus one minus two dot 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 infinity तक बेटा, माइनस इन्फिनिटी। तो हमने क्या करा, दो से छोटा लिखना है मुझे। देखिए टू, टू से स्मॉलर वन, वन से छोटा फिर जीरो, फिर माइनस वन, फिर माइनस टू, फिर minus three, dot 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 का माइनस के इन्फिनिटी। या बच्चे आप इसको ऐसे लिख देंगे कि two comma two one minus one two से इन्फिनिटी, ठीक है, यानी माइनस इन्फिनिटी कॉमा टू। आगे कह रहा है सेकंड पार्ट में बेटा x is real number, x is real number में क्या आ जाएगा? X is real number, x is real number क्या हो जाएगा बच्चे? X belongs to minus infinity comma two, ठीक है, क्योंकि बेटा इसमें इंटीजर में आप ऐसे भी लिख सकते हो इसको और ऐसे भी लिख सकते हो। एक्स इज रियल नंबर में रियल नंबर क्या होते हैं? पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों नंबर्स इसमें इंक्लूड हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, three x plus eight greater than two, three x plus eight greater than two. तो बच्चे क्या करेंगे, इसमें हमें एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है। हमने three x plus eight minus eight, हमने एट को सब्ट्रैक्ट कर दिया बोथ साइड, तो three x is greater than minus के six, three x is greater than minus six, divide by three in both sides. अब बेटा फर्स्ट पॉइंट में क्या बोल रहा है वो, x is an integer, x is an integer, x is an integer का मतलब है, देखिए माइनस टू से बड़ा बेटा, माइनस टू से बड़ा क्या होगा, माइनस वन होगा, जीरो होगा, वन होगा, टू होगा, थ्री होगा, dot dot dot. Second point में बोल रहा है वो आपसे x is an real number, x is an real number, तो x is an real number के लिए क्या बन जाएगा, x is real number, x is real number क्या हो जाएगा बच्चे? देखिए माइनस टू से बड़ा क्या होगा, x is real number, minus two comma infinity. Minus two से बड़ा बेटा माइनस टू, फिर माइनस वन, फिर जीरो, फिर थ्री, फिर फोर, फिर फाइव, डॉट डॉट इन्फिनिटी, यानी माइनस टू इंक्लूड नहीं होगा। और जहाँ भी आप इन्फिनिटी का ये चीज़ आप ध्यान रखने, ध्यान रखनी है आपको कि जहाँ भी आप इन्फिनिटी लगाएंगे वहाँ क्या होगा, ओपन इंटरवल होगा हमेशा। इस बात को बेटा बिल्कुल पॉइंट बांध लो अपना कि जहाँ भी आप या तो पॉजिटिव इन्फिनिटी हो या नेगेटिव इन्फिनिटी हो, वहाँ हम ओपन इंटरवल का यूज करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, four x plus three greater than sorry less than five x plus seven. देखिए आप सॉल्यूशन करेंगे आप इसका, फोर एक्स प्लस थ्री बेटा थ्री सब्ट्रैक्ट कर देंगे बोथ साइड से, तो four x five x plus four. अब फाइव एक्स सब्ट्रैक्ट कर रहा हूँ बोथ साइड से, तो माइनस के x is less than four, minus x is less than four यानी माइनस में आ गई मेरे पास में इक्वलिटी। अब क्या करेंगे, जब इक्वलिटी माइनस में आ जाएगी तो माइनस वन से डिवाइड कर देंगे, तो x is less than minus four. तो बेटा क्या वैल्यू आ जाएगी इसकी, माइनस फोर की, माइनस फोर से ग्रेटर देन, माइनस फोर से greater than minus three, minus two, minus one, zero, one, two. Next question देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्स है अब, three x minus seven is greटर than five x minus के one, three x minus seven, तो बेटा सेवन ऐड कर रहे हैं, adding, adding seven both sides, plus के सेवन ऐड कर दिया मैंने, अब क्या आ जाएगा? Three x is greater than बच्चा five x plus six, five x plus six, minus के फाइव एक्स सब्ट्रैक्ट कर रहा हूँ यहाँ से। देखिए three x minus five x minus के फाइव एक्स, माइनस के फाइव एक्स मैंने दोनों साइड से ऐड कर दिया है, माइनस के फाइव एक्स इधर भी बच्चे और इधर भी, तो मुझे क्या बन जाएगा? Minus two x is greater than six. तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी? X is less than minus के three, x is less than minus three. अब x is less than minus three आ गया। अब हमारे पास क्या बेटा सॉल्यूशन सेट क्या जाएगा इनइक्वलिटी। देखिए solution set, solution set of inequality minus three से स्मॉलर, तो बेटा माइनस थ्री इंक्लूड इसमें नहीं होगा, तो माइनस थ्री से छोटा माइनस टू। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर सेवन देखेंगे बच्चे, करेंगे सॉल्व इसको। देखिए solution three x minus one, इसमें बेटा लेस देन इक्वल आ गया है। लेस देन इक्वल जहाँ भी आता है बच्चे, मैं आपको बता दूं वहां पर हम क्लोज इंटरवल का यूज करते हैं। किसका? क्लोज इंटरवल का। देखो कैसे, three x minus one is less than equal to x minus three, multiply करेंगे three x minus three is less than two x minus six, adding three both sides, three x ये आ गया बेटा। अब माइनस के two x adding minus two x both sides, तो three x minus two x.
तो बेटा ये क्या बचेगा? एक्स। तो इनक्वलिटी क्या आ जाएगी मेरे पास में बच्चे? थ्री से लेस देन, थ्री से छोटा क्या होगा? माइनस के फोर, माइनस के फाइव, माइनस के सिक्स, थ्री से स्मॉलर, यानी माइनस थ्री, माइनस थ्री भी इंक्लूड होगा इसके अंदर। बेटा इसलिए इस क्लोज इंटरवल का आपको विशेष ध्यान रखना है कि जहाँ पे आपके पास लेस देन इक्वल का साइन आएगा, x is less than equal minus three, वहाँ आप क्लोज इंटरवल का यूज करेंगे, इसका क्लोज इंटरवल का। देखिए आगे क्वेश्चन नंबर एट। देखिए सबसे पहले बेटा इसमें मल्टीप्लाई करते हैं हम, इसमें थ्री टू जा सिक्स, आफ्टर इट माइनस के three x, two minus two x. अब बेटा एडिंग, एडिंग नहीं, माइनस सिक्स लिखिए आप इसमें, सब्ट्रैक्ट करेंगे दोनों साइड से माइनस सिक्स, तो बेटा minus three x minus two x minus four. अब हमें एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है तो प्लस टू एक्स ऐड कर दो दोनों तरफ, तो minus x is less than equal minus four. दोनों तरफ माइनस आ रहा है बेटा, देखिए माइनस के थ्री एक्स से प्लस के टू एक्स गया, माइनस के थ्री एक्स से प्लस के टू एक्स गया, तो क्या बचेगा? माइनस के एक्स। अब माइनस के टू एक्स से प्लस के टू एक्स क्या कैंसिल आउट हो जाएगा, तो भैया जी क्या बच जाएगा? माइनस के फोर। अब हमारे पास में दोनों तरफ माइनस फोर आ गया, तो इनक्वलिटी क्या हो जाएगी? X is less than equal four. क्या आ जाएगी बच्चे? X is less than equal four. तो बेटा इसको आप माइनस इंफिनिटी से क्लोज इंटरवल, यानी four three two one dot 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 minus के इन्फिनिटी। नाउ क्वेश्चन नंबर नाइन आएँगे अब। नाइन पर देखिए। सॉल्यूशन करेंगे इसका आप। बेटा यहाँ पे एक्स आ रहा है, देखिए आप। आप क्या करेंगे, इस एक्स को बाहर ले लो। One plus one by two plus one by three less than equal eleven. क्योंकि तीनों में बेटा यहाँ एक्स आ रहा है, मैंने taking the common x one, यहाँ लेट वन कर लेंगे, सिक्स एलसीएम आ जाएगा। सिक्स प्लस टू थ्री जा सिक्स, थ्री टू जा सिक्स, एक्स सिक्स और थ्री नाइन, नाइन और टू इलेवन, इलेवन से इलेवन कैंसिल हो जाएगा बेटा, x upon six is less than one. Cross multiply करेंगे तो एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, सिक्स। अब एक्स की वैल्यू सिक्स आ गई तो मेरे पास सॉल्यूशन सेट ऑफ इनक्वलिटी क्या मिल जाएगा, यानी minus infinity to six set. छः से बच्चे छोटी वैल्यू लिखनी है मुझे, six five four three two one minus one minus two. तो कहाँ तक आप सॉल्व करोगे, इतनी सारी वैल्यू आप बेटा आप लिख तो पाओगे नहीं, इसलिए हम इसका इंटरवल का यूज कर देंगे कि छः तो आ जाएगा बेटा क्या, ओपन इंटरवल। और माइनस इन्फिनिटी को मैं अभी पहले बता चुका हूँ आपको कि जहाँ माइनस इन्फिनिटी आए प्लस इन्फिनिटी आए, जहाँ भी इन्फिनिटी आएगा वहाँ हमेशा आप ओपन इंटरवल का यूज करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, x upon three greater than x upon two plus one. बच्चे हमने क्या करना है कि एक्स अपॉन टू को आप इधर ले आएँगे, कैसे, देखो x upon three minus x upon two greater than one. अभी जैसे हमने लास्ट क्वेश्चन में किया था कि एक्स को कॉमन ले लेंगे, एक्स बाहर ले लिया तो वन अपॉन थ्री माइनस के one upon two, three two या सिक्स, टू माइनस थ्री, x minus x upon six is greater than one. तो क्या हो जाएगा मुझे, minus x is greater than six, minus x is greater than six. बेटा एक्स की वैल्यू माइनस में आ रही है तो इनक्वलिटी क्या मिल जाएगी, देखिए आपको मैं, x is less than minus six, x is less than minus six, यानी माइनस सिक्स से क्या छोटी वैल्यू लेनी है, माइनस सिक्स से छोटी वैल्यू क्या होंगी, देखिए माइनस सिक्स को इंक्लूड नहीं करना, कहाँ तक? माइनस के इन्फिनिटी तक। ये मेरा क्या मिल गया बेटा? सॉल्यूशन सेट मिल गया इनइक्वलिटी का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या करेंगे आप? सबसे पहले इसकी मल्टीप्लाई इसमें करेंगे, तो थ्री एक्स माइनस, देखिए भैया जी, थ्री टू जा सिक्स अपॉन फाइव, फाइव टू जा ten minus five x upon three. किसी को कोई दिक्कत? बोलो। अच्छा, आगे चलते हैं अब। देखिए <clears throat> चाहे आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिए इसकी, क्रॉस मल्टीप्लाई किया, थ्री थ्री जा नाइन एक्स, सिक्स थ्री जा एटीन, लेस देन इक्वल फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। अब बेटा क्या करेंगे आप, एक्स एक्स वाली टर्म को एक्स एक्स वाली टर्म को एक साथ कर लेंगे। एक्स एक्स वाली टर्म कौन सी हमारे पास में, देखेंगे कैसे, nine x plus twenty five x is less than fifty plus eighteen. तो बच्चे ट्वेंटी फाइव और nine, thirty x, thirty four x is less than equal sixty eight. तो एक्स की वैल्यू बच्चे टू आ गई और सॉल्यूशन सेट जो बन जाएगा हमारे पास में टू, और जब ये लेस देन इक्वल आया है तो टू किसमें हो जाएगा, क्लोज इंटरवल में। टू किसमें हो गया, क्लोज इंटरवल में। कहाँ तक, माइनस के इन्फिनिटी तक। कहाँ तक हो गया, माइनस इन्फिनिटी तक। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है। ट्वेल्व में क्या है बच्चे, हम इसकी मल्टीप्लाई इसमें कर रहे हैं पहले, three x upon ten plus four upon two is greater than equal to x upon three minus के सिक्स अपॉन थ्री। तो बेटा टू टू जा फोर, थ्री टू जा six, three x upon ten.
अब एक्स एक्स वाली टर्म को एक साथ कर लेंगे और विदाउट एक्स वाली टर्म को एक साथ कर लेंगे। तो three x upon ten minus x upon three minus two minus two. Taking the LCM nine x ten x, ये क्या हो जाएगा? माइनस के एक्स अपॉन थर्टी। ये क्या हो गया बेटा? अब दोनों तरफ हमारे पास ये आ रही है इक्वलिटी, तो आप क्या करेंगे, x is less than equal to one twenty, यानी माइनस आ गई दोनों तरफ, x upon thirty is greater than four, दोनों तरफ माइनस आया बेटा, तो माइनस से मल्टीप्लाई कर देंगे दोनों तरफ, सॉरी डिवाइड कर देंगे, डिवाइड कर देंगे तो x की वैल्यू क्या आ जाएगी, x is less than equal one twenty आ जाएगा। तो बच्चे सॉल्यूशन सेट क्या बन जाएगा, तो सॉल्यूशन सेट हो गया minus infinity to one twenty. क्या बन गया बेटा, सॉल्यूशन सेट हो गया, वन ट्वेंटी से इक्वल भी होगा और स्मॉलर भी होगा, तो वन ट्वेंटी कॉमा माइनस के इन्फिनिटी, ये हमारा क्या बन गया बच्चे, सॉल्यूशन सेट। अब मैं आपको क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ ले जा रहा हूँ। देखिए सिंपल क्वेश्चन है बिल्कुल, इसकी मल्टीप्लाई बच्चे इसमें करेंगे, टू टू जा फोर एक्स प्लस टू थ्री जा six minus ten is less than, देखिए six x minus twelve. Now four x minus four, six x minus twelve. X x वाली वैल्यू एक साथ कर लेंगे और विदाउट एक्स वाली वैल्यू एक साथ ले जाएँगे, तो four x minus six x minus twelve plus four minus के two x is less than minus के एट। बेटा दोनों तरफ माइनस आ गए, तो अब हम क्या करेंगे, हमारी इनक्वलिटी चेंज हो जाएगी। इनक्वलिटी क्या चेंज हो जाएगी, देखें माइनस वन से डिवाइड कर रहा हूँ मैं दोनों तरफ अब, तो two x greater than eight आ जाएगा, यानी एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, फोर। एक्स की वैल्यू आ गई फोर, यानी फोर से बड़ी वैल्यू, कौन सी बड़ी वैल्यू, देखिए फोर से बड़ी वैल्यू लेस देन का साइन है तो फोर से इन्फिनिटी तक। यदि बेटा यहाँ पे इक्वल होता तो आप क्या लगा देते यहाँ? क्लोज इंटरवल लगा देते। क्या लगा देते? Close interval. नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए थर्टी सेवन सॉल्यूशन कर रहा हूँ मैं बेटा डायरेक्ट। माइनस की मल्टीप्लाई आप अंदर करेंगे तो minus three x minus five, nine x minus eight x, eight three से ट्वेंटी फोर। अब थर्टी सेवन में से फाइव गया, thirty two minus three x, x plus twenty four. बेटा एक्स की वैल्यू फाइंड करनी है हमको, तो अब क्या करना है, एक्स एक्स वाले आप एक साथ कर लो और विदाउट एक्स वाले एक साथ ले जाइए। देखिए माइनस के थ्री एक्स माइनस के एक्स ट्वेंटी फोर माइनस के थर्टी टू, फिर आ जाएगा माइनस के फोर एक्स, इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो क्या आ जाएगा माइनस के एट। क्या आ गया बच्चे, माइनस एट। अब माइनस फोर से डिवाइड कर रहा हूँ दोनों तरफ, तो जब मैंने माइनस फोर से डिवाइड करा तो ये इनक्वलिटी बदल जाएगी, क्या हो जाएगी, ग्रेटर देन से लेस देन हो जाएगी, x is less than equal to आ जाएगा, और टू से जब इक्वल आ गया ये तो बेटा क्लोज इंटरवल लग जाएगा। क्या लग जाएगा, क्लोज इंटरवल, कहाँ तक, माइनस के इन्फिनिटी तक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अब देखिए x upon four less than five x minus two upon three minus seven x minus three upon five. आपने क्या करना है, एक्स अपॉन फोर को ऐसे रहने देना है और बेटा इसका एलसीएम ले लेंगे आप। एलसीएम क्या आएगा, फिफ्टीन। भाई थ्री और फाइव का एलसीएम क्या होता है बच्चे, फिफ्टीन। तो थ्री फाइव या fifteen, five into five x minus two minus three into seven x minus three. अब बच्चा देखिए भैया जी, आप फाइव की मल्टीप्लाई इसमें करेंगे पहले, फिर फाइव की मल्टीप्लाई यहाँ करेंगे, तो x upon four, five five या ट्वेंटी फाइव एक्स माइनस के ten minus twenty one x plus nine upon fifteen. अब भैया जी x upon four ट्वेंटी फाइव में से ट्वेंटी वन गया तो फोर माइनस के वन और ये फोर एक्स आ जाएगा। माइनस के one upon fifteen. Cross multiply करेंगे। Fifteen x is less than sixteen x minus के फोर। अब बच्चे, हमें x की वैल्यू निकालनी है इसमें तो x की वैल्यू निकालेंगे तो आप क्या मिल जाएगा देखिए, fifteen x minus sixteen x is less than minus four, यानी minus x is less than minus four. तो बेटा x की वैल्यू क्या होगी? X ग्रेटर देन फोर आ जाएगा और x ग्रेटर देन फोर आ जाएगा तो फोर इसका मतलब क्या है कि फोर x की वैल्यू फोर से बड़ी है। कितनी बड़ी है? फोर से इन्फिनिटी तक, फोर से इन्फिनिटी, और इससे बड़ी है तो ये भी ओपन इंटरवल लग जाएगा बच्चे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, सेम क्वेश्चन बेटा फिफ्टीन की तरह ही है। देखेंगे two x minus one upon three is greater than, LCM ले लेंगे ट्वेंटी, तो फाइव माइनस फोर। देखिए बच्चे, हमने फाइव और फोर का एलसीएम ले लिया तो फोर फाइव जा ट्वेंटी, जो फाइव आएगा उसकी मल्टीप्लाई हम ऊपर करेंगे। अब फाइव फोर जा ट्वेंटी, जो बच्चा फोर आया फोर की मल्टीप्लाई मैंने यहाँ कर ली। आया समझ? कोई प्रॉब्लम? देखिए आगे, अब हम फाइव की मल्टीप्लाई इसमें करेंगे पहले, फिर फाइव की मल्टीप्लाई यहाँ करेंगे। फाइव थ्री जा फिफ्टीन एक्स, फाइव टू जा टेन, आगे फोर टू जा eight plus four x upon twenty. अब बेटा फिफ्टीन और फोर को ऐड करेंगे आप, nineteen x minus eighteen upon twenty. Next क्या होगा, two x minus one upon three. अब बच्चे क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे, नाइनटीन थ्री जा फिफ्टी सेवन, एटीन थ्री जा फिफ्टी फोर। अब बच्चे एक्स एक्स को एक साथ कर लेंगे, माइनस के seventeen x minus thirty four. बेटा माइनस वन से डिवाइड करेंगे अब। देखिए तो क्या आ जाएगा, seventeen x is less than equal thirty four, यानी एक्स की जो वैल्यू आएगी टू से स्मॉलर होगी। कितनी होगी एक्स की वैल्यू? देखिए इन्फिनिटी से टू, और टू के ऊपर क्या लग जाएगा बच्चे? क्लोज इंटरवल। यही हमारा आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, आज की वीडियो में बेटा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन तक ही कराएंगे। आपकी क्वेश्चन समझ में आए हो तो चैनल को एक बार ज़रूर सब्सक्राइब कर दें बेटा प्लीज़। धन्यवाद।